कंगना रनौत एकदम सुपर हिट, एकदम डुपर हिट हो जाएगा उनका पिक्चर। तो कहने का मतलब राहुल गांधी के ऊपर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं हो पा रही है, हैं? वो उसका मुंह में जो भी आए वो जो, जो भी बोल देगा, कैसे बोल देगा भाई? अगर तुम्हारे ऊपर कोई शिकंजा नहीं कस रहा है तब ना।
हमारे देश को टुकड़ा टुकड़ा करना चाहते हैं विपक्षी जितने भी है ना। आपने देखा होगा बांग्लादेश के ऊपर किसी की जवान में ताले लग गए, सबकी जवान पे ताले लगे हुए थे, और वही फिलिस्तीन थे तो वो जय भीम जय मीम और सब खड़े हो गए थे।
देखने जाएंगे पिक्चर, कंगना की पिक्चर आ रही है, देखने जाएंगे?
बिल्कुल, मैं दस लोगों को और ले जाऊंगा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं saugandh tv में आपके साथ शिवम चौबे। कंगना रनौत की मूवी emergency, जो कि इंदिरा गांधी का रोल निभाते हुए कंगना रनौत एक मूवी ला रही हैं, जो कि 6 सितंबर को रिलीज़ होने वाली है सिनेमाघरों में। अब इसको लेकर रिलीज़ के पहले ही बवाल छिड़ चुका है। तमाम लोग इस मूवी को क्रिटिसाइज़ कर ही रहे थे, उसी बीच कंगना रनौत को जान से मारने की धमकी दी गई है। इसके खिलाफ कंगना ने Twitter पर एक पोस्ट शेयर किया जिसमें वो सुरक्षा की मांग करती हैं और जो लोग उन्हें धमकी दे रहे हैं उन पर कार्रवाई की मांग करती हैं। अब जनता से राय लेंगे किस तरीके से देख रहे हैं इस मूवी को और जो धमकियां दी जा रही हैं सर कंगना रनौत को, क्या लग रहा है, किस तरीके से देख रहे हैं मूवी, क्या बनाना पाप हो गया अब इस देश में? क्या इस देश के लोगों को इतिहास जानने का हक नहीं?
बिल्कुल है, और जो सत्य बात है वो सत्य बात अगर दिखाए जो भी चीज़ है तो तो बहुत अच्छी बात है ना। कंगना रनौत को उन्होंने जो बोला है किसानों के बारे में, ये तो बात सही बोले हैं। जो भाई किसान हैं वो तो अपना खेती कर रहे थे, जो आतंकी गतिविधि फैलाना चाह रहे थे, अगर वो ज़्यादा स्थिति अगर सरकार ठीक तरीके से नहीं वो करती तो ऐसा हालात पैदा हो सकते थे, क्योंकि उन्होंने एक बार लाल किले पे भी चढ़ गए थे और वो झंडा वहाँ पर ऐसा उतार के फेंक भी दिया था। और इस सब चीज़ों को देखते हुए ये बहुत ही बड़ा वो है। और कंगना रनौत ने जो बोला है बिल्कुल सत्य बात बोला है।
अच्छा, क्या लग रहा है कि जो पिक्चर रिलीज़ नहीं हुई, किसी ने देखी नहीं, उसके पहले ही इस तरीके का विरोध कर रहे हैं, क्या मन में पहले से बना लिया है कि कुछ ऐसा आने वाला है, क्योंकि डर है?
ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कंगना रनौत एकदम सुपर हिट, एकदम डुपर हिट हो जाएगा उनका पिक्चर, क्योंकि वो कार्य ऐसा करती हैं, क्योंकि समाज में अब 140 करोड़ जनता है, तो कोई मान लीजिए कोई अगर धर्म वर्म को लेके भी चले तो उसमें भी कोई और नहीं है, तो धर्म वर्म की बात ही नहीं है इसमें, तो इसमें तो वही है ना कि
पर कहीं कंगना की बीजेपी ज्वाइन करने के बाद ऐसा तो नहीं कि बीजेपी ज्वाइन कर ली इसलिए इस तरीके की धमकी मिल रही है, नेता बनने के बाद विपक्षी नेताओं पर पिक्चर रिलीज़ कर रही हैं?
नहीं, ऐसा नहीं है। विपक्षी
अच्छा, ऐसी पिक्चरें आनी चाहिए कि नहीं देश में, लोगों को इतिहास जानने का?
देखिए, जो सत्य बात है, अब सत्य को देखिए, पानी को तो पानी ही बोलेंगे लोग, सूरज भगवान जिधर से उगते हैं उधर ही से उगेंगे। तो कहने का मतलब उसको छिपाने की कोशिश की है कांग्रेस, और कांग्रेस ने ऐसा कोशिश की है तो इसके ऊपर अब राहुल गांधी क्या क्या बोल जाते हैं, कंगना रनौत ने बोल दी छोटी सी बात, तो राहुल गांधी क्या क्या बोल जाते हैं कि हिंदू हिंसक होता है, असत्य सत्य सत्य, ये तरह तरह की बातें बोले हैं। कितना ये अच्छा बात है, आप बताइए। तो कहने का मतलब राहुल गांधी के ऊपर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं हो पा रही है, हैं? उसका मुंह में जो भी आए वो जो, जो भी बोल देगा, कैसे बोल देगा भाई? अगर तुम्हारे ऊपर कोई शिकंजा नहीं कस रहा है तब ना। तो कहने का मतलब ये बात गलत है।
सबकी आज़ादी है बोलने की।
हाँ, वही है, दूसरे पक्ष वाले को बोल के देखो किसी धर्म के बारे में। एक तो हिंदू ही एक ऐसा है कि वो बढ़ जाता है, आपस में ही बढ़ जाता है, हैं? वहाँ इकट्ठा होके अपना वो करना है ना। तो ये कहने का मतलब ये गलत बात है, बिल्कुल गलत बात है।
बिल्कुल गलत बात। अच्छा, और लोगों से बात करेंगे सर, कंगना रनौत की पिक्चर आ रही है, उसके पहले उन्हें धमकियां मिलनी शुरू हो गई। क्या बीजेपी ज्वाइन करने की वजह से ऐसी धमकियां मिल रही हैं या फिर किसान आंदोलन का जो बयान का गुस्सा था वो अब निकल कर आ रहा है?
देखिए, किसान का जो है, किसान जो है जब उठाते हैं, कोई उनका चुनाव हो रहा है ना, तो उठा के धरना प्रदर्शन करने लग जाते हैं। राकेश शकेश जैसे बैठे हुए हैं, वो फंडिंग लेते हैं कनाडा वगैरह, यूएसए वगैरह, चीन चाइना वगैरह से फंडिंग आती है उनके पास में, उनको मज़े से फंडिंग मिल रही है, वो उठाया अपना बोरी बिस्तरा उठाया, चलो जी दिल्ली को कुछ कर लेते हैं। तो कहने का मतलब क्या है, इस देश में ना, इस देश को बांटने की कोशिश हो जा रही है कि इस देश में बांग्लादेश जैसी हालत, अफगानिस्तान जैसी हालत या श्रीलंका जैसी हालत, ऐसी कंडीशन पैदा करी जा रही है कि कभी आप किसानों के नाम पे ले लें, कभी खिलाड़ियों के नाम पे ले लें, कभी सीए के नाम, मतलब शाहीन बाग का धरना ले लीजिए। तो ये सब क्या है, हमारे देश को टुकड़ा टुकड़ा करना चाहते हैं विपक्षी जितने भी है ना, वो सब क्या है, अपनी राजनीतिक रोटियां सेकना चाहते हैं।
अच्छा, धमकी दी जा रही है कि जिस तरीके से इंदिरा गांधी के साथ किया गया, कहीं उसके साथ भी ऐसा ना किया जाए, इसके लिए सुरक्षा की मांग की। क्या इस देश में इतिहास से जुड़ी हुई चीज़ें, जो इतिहास में गलतियां हुई हमारे नेताओं से हुई हों, बड़े पुरुषों से हुई हों, क्या ये स्क्रीन पर दिखाना क्या गुनाह है इस देश के अंदर? क्या जनता को नहीं देखना चाहिए, युवाओं को नहीं देखना चाहिए?
देखिए, देखना सबको चाहिए। देखिए देखिए जागरूकता कैसे पैदा होगी, आपका चैनल है, अब आपके चैनल को लोग देखें ना तो उन्हें कैसे अवेयरनेस पैदा होगी। अवेयरनेस तो ये, अ, च-, मतलब जो चौथा स्तंभ है तो उस, उसी से अवेयरनेस पैदा होती है कि मार्ग, अ, मतलब देश में क्या गतिविधियां चल रही हैं, कौन किसके खिलाफ बोल रहा है, कौन क्या करना चाह रहा है। तो ये सारी चीज़ें इनको एक पक्ष के वोट के लिए पूरी राजनीति को घुमाते रहते हैं। आपने देखा होगा बांग्लादेश के ऊपर किसी की जवान में ताले लग गए, सबकी जवान पे ताले लगे हुए थे, और वही फिलिस्तीन थे तो वो जय भीम जय मीम और सब खड़े हो गए थे। पर इनको ये नहीं पता कि बांग्लादेश में ज़्यादा करके दलित ही लोग थे, और उन्होंने ये नहीं देखा कि दलित है कि कौन है, उन्होंने तो देखा कि हिंदू है। तो हिंदुओं के ऊपर विपक्ष के मुंह में घी जम, दही जम जाती है। अब जब दही जम जाती है तो उनसे जवान खुलती ही नहीं है उनकी। तो देखिए, ये इनकी मानसिकता दर्शाता है कि ये किस तरह की मानसिकता रखते हैं।
तो इस ये लोग जो है दोगले लोग हैं, इन्होंने देश की देश से कोई मतलब नहीं है न, इनको अपने घर भरने से मतलब है कि हमारा घर कैसे बने, हम यह देश को कंगाल बना करके बाहर देशों में चले जाएं।
क्या देखने जाएंगे पिक्चर? कंगना की पिक्चर आ रही है, देखने जाएंगे?
बिल्कुल, मैं दस लोगों को और ले जाऊंगा कंगना की कंगना की पिक्चर।
हाँ बताइए।
ऐसा है कि जो एजेंडा फैला रहे हैं ना लोग, बहुत गलत फैला रहे हैं। जनता ने, पूरी जनता ने देखी है कि किस प्रकार के गतिविधियां लेकर के लोग ऐसे धरने पे बैठे थे कि वो धरना देखने लायक था। वो धरना छः महीने तक ख़त्म नहीं होने वाला था। तो कहने का मतलब कि ये बात बिल्कुल गलत है और कंगना रनौत का पिक्चर है वो बहुत ही हिट होगा।
हिट होगा।
हाँ।
जिस तरीके से देखा आपने जनता की राय emergency मूवी को लेकर और कंगना रनौत को मिल रही धमकियों को लेकर, जनता का मानना है कि राजनीति है जो वो चरम पर चल रही है, जिसके कारण इस तरीके की घटनाएं सामने आती हैं। तो आप क्या कंगना की मूवी देखने जाएंगे, नहीं जाएंगे? आप हमें कमेंट्स करके बताइए। और आप क्या ख्याल रखते हैं, इस तरीके की मूवी क्या देश में बननी चाहिए या नहीं? आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और तमाम ऐसी खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें, देखते रहें saugandh tv। धन्यवाद।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।